के नमस्कार जहिंल मैं हूँ राजेश राना और आप देख रहें नेक्सू टी मैं आज हम बात कर रहे हैं दिलि के मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल की दिलि के बीजेपी यानि की एंडिये को घेरने के लिए बनाई गई है और आज अरविंद केजरीवाल उन्ही नेताओं के साथ गलबईयां कर रहे हैं जिन नेताओं को भरष्टाचारी और परिवारवादी बोलकर राजनीती में आये थे तो चलिए आज हम वही से शुरू करते हैं कि क्या हुआ था शुरुआत से आपको बताते हैं कि कैसा हुआ था क्योंकि मैंने अरविंद केजरीवाल का वो वक्त भी देखा है जब वो जोला उठाकर चैनलों में अपने मुद्दों को बताने के लिए आते थे मेरे पास भी वो करते हैं केजरीवाल और कितना गिरो गए बच्चों की जूटी कस्मे खाना तोड़ना पेशा है क्या आपका क्या आपने ऐसा नेता देखा है केजरीवाल के अलाबा जो बच्चों की जूटी कस्म मीडिया के साथ क्या केजरीवाल के लिए परिवार के कोई रिष्टे नही क्या केजरिवाल जैसे तथा खतित पढ़े लिखे परिवारों में रिष्टे कोई माइने नहीं रखते हैं क्या केजरिवाल ने जान भूज कर लोगों को राजनीती करने के लिए गुमरा किया क्या केजरिवाल ने जान बूज कर लोगों के सामने ऐसी जूटी कस्में खाई जो हमारे समाज में कोई नहीं खा सकता हमारे समाज में अपनी अवलाद की जूटी कस्म तो कभी कोई खाई नहीं सकता क्या इसी का फायदा उठा कर लोगों को emotionally blackmail किया केजरिवाल ने क्या केजरिवाल भारतीय समाज की उस सच्चाई की जूटी कस्मों को खाकर राजनीती करना चाहते हैं जिस पर समाज तिका हुआ है क्या ऐसी जूटी कस्में खाकर केज़रिवाल हमेशा राजनीती कर सकेंगे जो भारतीय समाज की नीव है क्योंकि हमारे समाज में कोई भी अपने बच्छों की जूटी कस्म नहीं खाता तो आईए आपको बताते हैं केजरिवाल की हर उस जूटी और सची कश्मों के बारे में जिन्हें उन्होंने नेता बनने के लिए खाई थी आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से प्रात्मा है कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले और कमेंट करके हमें बताएं कि आप और किन-किन मुद्दों पर हमारे साथ जूना चाहते हैं साथ ही आप बात करना चाहते हैं हम उन सभी मुद्दों को आपके सामने रखेंगे सबसे पहले आपको बताते हैं कि केजरिवाल ने राजनीतिक पार्टी बनाते वक्त क्या कहा था दस साल पहले केजरिवाल ने कहा था बच्चों की कसम ने कांगरेस से गठवंदन करेंगे ने बीजेपी से ये बात 2013 की है 2015 में केजरिवाल मुख्यमंत्री बनने के बाद कहते हैं बंद कर दो CBI बंद कर दो ED बंद कर दो ACB अगर तुमसे जांच नहीं होती जांच करनी है तो दो दिन के लिए सोनिया गांधी को का इंट्रोकेशन कर लो देखो पता चल जाएगा किस-किस ने रिस्पक लिए और कौन-कौन नहीं कौन-कौन बचा है आज उनी सोनिया गांधी के साथ केजरिवाल जाके गलवईया कर रहे है आज हम सब लोग केजरिवाल कहते हैं बैंगलोर की अपनी एक भाशन में आज हम स सारे जुलाई को केजरिवाल ने बैंगलोर में कहिए उन्हीं पार्टियों और नेताओं के साथ जिन पार्टियों और नेताओं को केजरिवाल जेल में डालने की बात करते थे साथ ही अपने बच्चों की जूटी कस्म खाते थे नेताओं के लिए केजरिवाल जब राजनीती में आये थे तो इन्होंने कहा था कि भारतिये नेताओं ने देश की राजनीती को गंदा कर दिया है वो सिध्धंतों वाली राजनीती करेंगे और राजनीती में कट्तर इमानदार रहकर दिखाएंगे लेकिन केजरीवाल के सिध्धंतों का क्या हुआ वो आप बैंगलाउर में राजनीतिक पार्टियों के मंच को देख कर समझ सकते हैं आज केजरीवाल उन सभी नेताओं के साथ गलवईयां कर रहे हैं जो या तो भ्रिष्टाचार के आरोपों में जेल से बाहर है या फिर सजा काट चुके हैं केजरीवाल के बयानों को आज कांग्रेस अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर रही है जिसे केजरीवाल सैकनों बार कांग्रेस को सबसे बड़ी भिष्टाचारी पार्टी बता चुके है अब यहां कुछ लोग कह रहे हैं कि जो विकास एक्चुली हुआ क्या है कि विपक्ष ने जो कठपंदर बनाया उसका नाम इंडिया दिया है तो उसमें एक शब्द है डी तो डी का मतलब इनों ने रखा है डेवलपमेंट लेकिन लोग कह रहे हैं कि इस डी का मतलब डेवलपमेंट नहीं डेवल स्टेंडर्ड नेता है केजरिवाल ने जब राजनीत में प्रिवेस खिया था तो जनता को कहा था कि वो सिध्धनतों वाली राजनीती करेंगा और भिष्टाचार से कभी समझोता नहीं करेंगा आज केजरिवाल की सरकार में ब्रेश्टाचार भी हो रहा है और उनके मंत्री जेल में हैं तो आज केजरिवाल उन्हीं लोगों के साथ अपनी राजनीती कर रहे हैं जिनें कभी ब्रेश्टाचारी बोलते थे तो क्या यहीं है केजरिवाल के सिध्धान को स्विकार कर रहे हैं इस से पता चलता है केजरिवाल की पार्टी में लोगतंतर नाम की कोई चीज नहीं वरची है क्योंकि ये पार्टी लोकतंत्र बचाने और सिध्धनतों की राजनीती करने आई थी तो सवाल उठाना तो बनता है 2010 की बात मुझे याद है केजरिवाल से मेरी मुलाकात एक चैनल में हुई थी जहां केजरिवाल अपना इंटर्विव देने के लिए और अपने मुद्दों को समझाने के लिए मेरे पास आये थी तब मीडिया में मेरी शुरुआत थी मैं एक प्रोग्राम का प्रोडूसर था लेकिन हमने इनका इंटर्विव नहीं किया था और इनके मुद्दे को सुनकर हमने इने फिर से मिलने की बात कई थी लेकिन मुझे इनके जाल की हकीकत समझाने लगी थी धीरे धीरे जब केजरी वालने अन्ना अंदोलन को हाईजेक किया तो हमने एक प्रोग्राम में ही इनकी हकीकत बता दी थी कि इन लोगों का मकसद सिस्टम को सुधारने का नहीं बलकि राजनीती में अपनी जगए बनाने का है अन्ना अंदोलन एक ऐसा अंदोलन था जिसमें पूरा देश खड़ा हो गया था अन्ना के साथ मगर केजरी वालने पूरे अंदोलन की जागरुकता पर पानी फिल गिया था अन्ना के अंदोलंशे, देशवासी, देश और विदेश जुड़ गए थे सरकारें घुटने पर आ गई थी क्योंकि हर और ब्रस्टाचार का बोलबाला था जनता दूखी थी और नेता मौज कर रहे थे वो ऐसा वक्ट था जब सरकारें सिस्टम सुधार के लिए घुटनों पर आने को तयार थी क्योंकि जनता तब सड़कों पर उतर गई थी और ऐसा सदियों में एकादवार होता है, रोज रोज नहीं होता है लेकिन उस पूरे आंदोलन पर पानी फेर दिया अर्विंद केजरिवाल की तुछ राजनीती ने, राजनीतिक महत्वा कांक्षा ने शायद उस वक्त जो जनता की मांगे थी कि देश में भरस्टाचार खत्म होगा, देश में सिस्टम पर इवर्तन होगा वो कुछ नहीं हुआ, क्योंकि इन्होंने एजेंडा पूरा बदल दिया और पूरे आंदोलन को हाईजैक करके अपनी राजनीती के इर्द गिर्द घुमा दिया सबसे बड़ा सैट बैक था वो, जिन लोगों ने ब्रश्टाचार से देश की राजनीती में 75 साल से ब्रश्टाचार करने के बावजूत इतना नुक्सान नहीं पहुँचाया था जितना अर्विंद केजरी वाल ने उस वक्त एक आंदोलन को खत्म करके और अपनी तुछ राजनीती के लिए एक आंदोलन के सारे मुद्दों को दबा दिया था वो आंदोलन ऐसा था जब देश में देश के सिस्टम में बहुत बड़े परिवर्तन हो सकते थे सरकारे करने को मजबूर थी क्योंकि जनता सडकों पर थी अर्विंद केजरी वाल के साथ खड़े हुए तमाम जो सचे देश वक्त लोग थे वो साथ थी खड़े होने के छोड़ कर वापस चले गए क्योंकि अर्विन बिकेजरिवाल की महत्वा कांक्षाँ लोगों को पता चलने लगी और इन्ही महत्वा कांक्षाँ ने देश की राजनीती में जो सिस्टम परिवर्तन होने वाला था उसको खत्म कर दिया मेरा अपना मानना है एक सीनियर पत्रकार के तौर पर क्योंकि मैंने उस आंदोलन को और उस वक्त बहुत सारे प्रोग्राम बनाए थे उस आंदोलन पर मुझे याद है लिखे थे मैंने मैंने उस वक्त भी ये लिखा था कि ये आंदोलन देश की राजनीती और देश के सिस्टम को बदल देगा लेकिन इस आंदोलन ने सिर्फ आरविंद केजरिवाल की किस्मत को बदला इसके अलावा कुछ नहीं हुआ इस देश में सब कुछ वही रहा तो मेरा मानना ये है कि अरविंद केजरिवाल जैसे नेता उन नेताओं से भी खतरनाख है जिनोंने देश की जड़ों को खोकला कर दिया भरष्टाचार करके ऐसे लोग उनसे भी जादे खतरनाख है तो दोस्तों आपका क्या कहना है बताईए हमें कमेंट करके और चैनल को सब्सक्राब कर लिए आज के लिए इतना ही नमस्कार